सबों को नमस्कार। मैं एडमिन Dr Rajesh Prasad आपसे मुखातिब हूँ। ब्लड प्रेशर या रक्तचाप एक ऐसी बीमारी हो चली है जो प्रायः सभी घरों में किसी न किसी को हो ही जाती है। सभी चिकित्सक अपने पास आने वाले रोगी को एक हिदायत अवश्य देते हैं। दवा कभी भी खाना मत भूलिएगा, रोज खाइएगा। आइए इस रोग के मूलभूत कारणों को समझते हैं। एक उदाहरण लेकर समझने की कोशिश करते हैं। आप कार से या किसी फोर व्हीलर से जा रहे हैं तो अच्छी सड़कों पर 100 की या 80 की या 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से गाड़ी चला लेते हैं। कभी खराब रोड आने पर ब्रेक लगाकर गाड़ी की स्पीड कम करते हैं और गियर डाउन करते हैं। गाड़ी को टॉप गियर या पाँचवें गियर से प्रायः दूसरे नंबर की गियर पर ले आते हैं। गाड़ी की स्पीड घटाकर 20 या 10 कर देते हैं या अपने आप इतनी ही स्पीड हो जाती है। और सड़क पर गड्ढे आदि भी हों तो प्रथम गियर भी लगाने की ज़रूरत पड़ जाती है। फिर भी गाड़ी हिचकोले खाती हुई धीरे, बहुत धीरे धीरे आगे बढ़ती है। अब आप ज़रा सोचिए कि अगर ख़राब सड़क पर गाड़ी की स्पीड कम न की जा सके या कम न हो तो क्या होगा? मैं अपने बारे में बताता हूँ। 500-600 किलोमीटर की दूरी सुबह से रात तक में प्रायः कवर कर लेता हूँ। मुझे ड्राइविंग में आनंद मिलता है। साल में दो या तीन बार लंबी यात्रा पर निकलने का अवसर मिल जाता है। अब समझिए, आपका शरीर, आपका मन और आपका प्राण, ये तीन चीज़ें हैं जिससे आपका अस्तित्व कायम है। तीनों में संतुलन स्थापित नहीं कर पाएँगे तो रक्तचाप या ब्लड प्रेशर की बीमारी हो ही जाएगी। एक अच्छा ड्राइवर खुद को फिट रखता है, गाड़ी को दुरुस्त रखता है और सड़क के अनुसार गाड़ी की स्पीड को घटाता बढ़ाता अपनी यात्रा को हमेशा ही पूरी कर लेता है, लक्ष्य पर पहुँचा देता है।
सड़क को आप अपनी परिस्थिति या जीवन की समस्या समझ लें। शरीर को फोर व्हीलर या गाड़ी समझ लें और अपने मन को ड्राइविंग सीट पर बैठा हुआ ड्राइवर समझ लें। फिर शरीर और मन का तालमेल परिस्थिति के हिसाब से बैठाना प्रारंभ कर दें। ब्लड प्रेशर की बीमारी आपको या तो लगेगी ही नहीं और लगी है तो दूर हो जाएगी। बस संतुलन मन और शरीर का बना करके चलें। किससे बना करके चलें? अपनी परिस्थिति से। होम्योपैथी में कुछ अच्छी दवाइयाँ हैं जो आपको इस बीमारी से मुक्त होने में आपको भरपूर सहयोग देगी। इन दवाओं के साइड इफ़ेक्ट बिल्कुल नहीं हैं और दवा कब कब खानी है इसके लिए आप जान लें कि सामान्य रक्तचाप 140 बाई 90 तक को कहा जाता है। 160 बाई 105 ये वह सीमा है जब दवा की आवश्यकता आपको पड़नी शुरू होती है। यानी 160 बाई 105 से पार अगर चले गए तो दवा की अनिवार्यता है, दवा खानी ही पड़ेगी। दवाओं के नाम हैं Adrenalinum, Aurum met, Cactus, Calcarea carb, Conium mac, Crataegus, Passiflora, Rauwolfia, ginseng, Glonoinum. आप मुझसे रक्तचाप संबंधित कोई पूछताछ भी ग्रुप में करना चाहें तो कर सकते हैं। सबों को मेरी शुभकामनाएं। रोग मुक्त जीवन हो सबका। बहुत बहुत धन्यवाद।